हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज हम सीखेंगे मोलल उन्नयन स्थिरांक किसे कहते हैं। हमने लास्ट वीडियो में क्वथनांक में उन्नयन क्या होता है और क्वथनांक में उन्नयन और मोललता में क्या संबंध होता है इसको सीखा था। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पर जाएंगे और S T R classes search करेंगे, जिससे आपको वहां पर इन वीडियो का पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। और जितनी भी हमने लास्ट वीडियोस अपलोड की हैं उनका भी पीडीएफ आपको वहीं से प्राप्त होगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, ये है आपका प्रश्न नंबर सेवन। क्या दे रखा है, मोलल उन्नयन स्थिरांक किसे कहते हैं। आइए शुरू करते हैं। यह है इसका उत्तर, ये इसका आंसर है। आप इस तरह से हेडिंग डालेंगे मोलल उन्नयन स्थिरांक और इंग्लिश में लिखेंगे Molal Elevation Constant. क्लियर। देखिए क्या लिखा है, बहुत ध्यान से सुने। विलायक के एक हज़ार ग्राम में विलेय पदार्थ के एक मोलों को घोलने पर क्वथनांक में होने वाली वृद्धि मोलल उन्नयन स्थिरांक कहलाती है। इसे के बी से प्रदर्शित करते हैं, डिनोट करते हैं। तो पहले इतना समझ लो, आपने क्या जाना, आपने ये जाना कि विलायक के एक हज़ार ग्राम में, सही है, वन थाउजेंड ग्राम या वन के जी लिख लो, एक किलोग्राम लिख लो, तो विलायक के सॉल्वेंट के एक हज़ार ग्राम में विलेय सोल्यूट पदार्थ के एक मोल को घोलने पर क्वथनांक में बॉइलिंग पॉइंट में होने वाली वृद्धि मोलल उन्नयन स्थिरांक Molal Elevation Constant कहलाती है। बात समझ में आई? देखिए विलायक का कितनी मात्रा है, एक हज़ार ग्राम है, सही है, वन के जी है, और इसमें आप विलेय के कितने मोल डाल रहे हो, एक मोल डाल रहे हो। तो एक हज़ार ग्राम विलायक में विलेय के एक मोल घोलने पर क्वथनांक में होने वाली वृद्धि, बॉइलिंग पॉइंट में होने वाली वृद्धि मोलल उन्नयन, उन्नयन स्थिरांक कहलाती है। कितनी आसान ये इसकी डेफिनेशन है। क्लियर। अब देखिए आगे, इसे भी आप याद रखेंगे। मोलल उन्नयन स्थिरांक का मान प्रति एक विलायक के लिए स्थिर रहता है, क्लियर, कांस्टेंट रहता है, चाहे विलेय पदार्थ कोई भी हो, क्योंकि जब विलायक में विलेय का एक मोल घोलते हैं तो उससे प्राप्त अणुओं की संख्या सदैव स्थिर रहती है। बात समझ में आ गई ये भी। अब चलिए हम मोलल उन्नयन स्थिरांक का फॉर्मूला देखेंगे और इसका यूनिट, इसका मात्रक क्या होता है उसको देखेंगे। I hope ये डेफिनेशन तो आपके समझ में अच्छी तरह से आ गई होगी। देखिए हमने कल भी इस बात को जाना था और आज भी समझ लो, हम इससे इसका के बी का फॉर्मूला प्राप्त करेंगे। क्वथनांक में उन्नयन क्या होता है? मोललता के समानुपाती या अनुक्रमानुपाती या प्रोपोर्शनल होता है। अब हम इसे कैसे डिनोट करते हैं? डेल्टा टी बी समानुपाती स्मॉल एम। क्लियर। अब मो जो समानुपाती है उसके चिन्ह को हटाने के लिए, अनुक्रमानुपाती चिन्ह को हटाने के लिए हम वहाँ पे लाएंगे कांस्टेंट। तो फिर कांस्टेंट क्या है आपका? के बी। तो फिर फॉर्मूला क्या बनेगा? डेल्टा टी बी बराबर के बी इंटू एम। अब के बी को हम लिया है यहाँ पर, तो अब क्या बनेगा formula? Delta T B upon small M. Clear. अब के बी क्या है, डेल्टा टी बी क्या है और स्मॉल एम क्या है, इसे समझो। देखिए स्मॉल एम क्या है? विलयन की मोललता है, और डेल्टा टी बी क्या है? क्वथनांक में उन्नयन उन्नयन है, और के बी क्या है? मोलल उन्नयन स्थिरांक या क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक, या हम इसको क्या कहते हैं? एबुलियोस्कोपिक स्थिरांक, और एक स्थिरांक को इंग्लिश में कांस्टेंट बोलते हैं। क्लियर। देखिए मोलल मोललता पर भी हमने आपको सेपरेट वीडियो दे दी, क्वथनांक में उन्नयन क्या हो, होता है इस पर भी आपको सेपरेट वीडियो दे दी, और अब देखिए केबी पर आपको ये हम वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं, और इनका पीडीएफ तो आप टेलीग्राम से ले ही लेंगे। तो आपको इस तरह से ये फॉर्मूला पता चला कि केबी बराबर डेल्टा टीबी अपॉन एम। अब केबी क्या है वो आपको बता दिया, डेल्टा टीबी क्या है वो आपको बता दिया, और स्मॉल एम क्या होता है ये भी आपको बता दिया। क्लियर। चलिए अब आगे देखते हैं। तो देखिए अब किस तरह से हमें फॉर्मूला प्राप्त होगा। डेल्टा टीबी बराबर वन थाउजेंड मतलब एक हज़ार into K B into small W upon small M into capital W. अब हम के बी को डेल्टा टी बी के स्थान पर ले आएंगे तो के बी बराबर क्या हो जाएगा? Delta T B into small in small M into capital W upon one thousand into small W. इस फॉर्मूले को आप अच्छी तरह से याद रखें क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ये आपके न्यूमेरिकल में यूज़ होगा और इससे इसके द्वारा आप न्यूमेरिकल को सॉल्व कर पाएंगे। तो इसलिए ये फॉर्मूला याद रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जानते हैं डेल्टा टी बी क्या है, के बी क्या है और स्मॉल डब्लू, कैपिटल डब्लू और स्मॉल एम क्या है।
देखिए डेल्टा टी भी आप जान चुके हैं, के बी भी आप जान चुके हैं, और स्मॉल डब्लू क्या है, विलेय का भार है, और कैपिटल डब्लू विलायक का भार है, और स्मॉल एम जो है वो विलेय का अणुभार है। क्लियर? तो इस तरह से आपको इसके फॉर्मूला तो समझ में आया। अब हम इसके यूनिट की बात करते हैं, इसके मात्रक की। तो देखिए अब इसका मात्रक या इंग्लिश में कहते हैं यूनिट, या हम कह सकते हैं इसे इकाई। क्या होता है? के बी की इकाई मात्रक के केजी पर मोल, मतलब केल्विन किलोग्राम पर मोल होती है। तो आज की हमने वीडियो में क्या जाना, मोलल उन्नयन स्थिरांक क्या होता है, इसके फॉर्मूले को जाना और इसके मात्रक को जाना। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हम मिलेंगे आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में।